नमस्कार मैं हूं रोहुत कुमार आप देख रहे हैं नूज़ फोनेशन राब्री देभी निगबाइफ फिर से नितीज सर्कार के साथ साथ केंदर की मोजी सर्कार की वपर जोड़ार हमला बोला है अपने अंदाज में अंदाज ये है कि राबरे देवी ने भोजपूरी के शब्दों पास्तमाल किया है अपना हमला बोलने के लिए राबरे देवी ने अपने अफिशल चुटर हैंडल से जो ट्वीट किया है उसमें लिखती है कि महंगाई बेरोजगारी जनता के कमर तोड़ दिलस बाजार में अइसन आग लागलबा कि गरीब के जील मुहाल हो गईलबा हर जिनीस के भाव पांच से दस गुना बढ़ गईलबा जनता के पास जीय खातिर खरिदारी कड़े के पैसा नहीं खे उपर से गरीब के नागरिकता चिनी के सडियन तो हो रहलबा एह लड़ाई में हम रहुआ स सबके साथ बानी यह भोजपुड़ी है इसका हिंदी में मतलब आपको बताएं तो देश में महेंगाई बिरुजगारी जनता के कमर तोड़ दी है बाजार में ऐसी आग लगई है कि महेंगाई इसकदर की है कि गरीब जो हैं उनका जीना मुहाल हो गया है हर जो जरूरी ची वो किया जा रहा है इस लड़ाई में हम लोगों के साथ या ने कि गरीब लोगों के साथ ही राबरी देवी ने लिखा है भोजपुड़ी में राबरी देवी ने यह हमला बोला है दरसल लगतार, CA, NRC, NPR इन तमाम चीज़ों को लेकर कि महाल जो है वो बनाया जा रहा है उन्होंने साफ कहा है कि महंगाईस के दर है कि जो गरीब आदमी है वो मजबूरी में जीवन गुजर बसर करने को मजबूर है और जो सरकार है वो नागरिक्ता छिनने की कोशिश करी है गरीब लोग इससे परशान होंगे और इस लड़ाई में राबरे देवी उनके साथ ख अलग अलग लोग हैं कुछ लोग इसमें सब गरीब ये पैसा तो राउड परिवार खागेल इस तरीके से कुछ लोग उसमें कमेंट कर रहें कुछ लो लिख रहें क्या जादी की लिए लड़ाई लटते रतेजल जाने वालालो जी को अब बाहर लाना होगा क्योंकि उनका अब बाहर की जनता ने ठाना है तो जैसिल भाई को जिताना इस तरीके के कमेंट्स हैं इस पर कुछ अलग अलग तस्वीरे हैं अलग अलग तरह कि कल ये राची में लागी आदर की पेशीक दोडान वाले तस्वीरे हैं तो कुछ लोगों ने इसमें राबरे देवी के समर् विल्बा हर जिनीज के भाव पांच से दस गुना बढ़ विल्बा जनता के पास जीर खातर खरदारी करें के पैसा नहीं खे ऊपर से गरीब के नागरिकता छेनने के शडियम तोड़ हल्बा इहीं लड़ाए में हम रवा के साथ बानी है राबरे देवी में लिखा है राब प्रदेवी ट्वीट करके इस तरीके से हमला बोल रही है तो तेज प्रता प्यादर पत्ना के सब्जी बागनी जबर्दस तरीके से नहीं केंद्र की मुझी सरकार पर हमला भी बोला था फिलहाल के लिए इतना ही देखते लिए नीज फोनेशन नमस्कार